अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हमारा उर्दू विंटर पैक का लेक्चर नंबर नाइन है। लेक्चर नंबर नाइन में आज हम वर्कशीट नंबर नाइन करेंगे। वर्कशीट नंबर नाइन में आज हम लिखेंगे अलिफ ता ये। चलें अब हम लिखना स्टार्ट करते हैं। हर्फ अलिफ से शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम अलिफ। अलिफ के बाद लिखेंगे हम बे। बे के नीचे एक नुक्ता लगाएंगे। बे के बाद कौन सा हर्फ आएगा? पे। पे के नीचे तीन नुक्ते लगाएंगे। पे के बाद कौन सा हर्फ आएगा? ते। हर्फ ते के ऊपर दो नुक्ते आएंगे। ते के बाद कौन सा हर्फ आएगा? टे। टे के ऊपर क्या बनाएंगे हम? तोएं। टे के बाद कौन सा हर्फ आएगा? से। हर्फ से के ऊपर कितने नुक्ते आएंगे? तीन नुक्ते। से के बाद कौन सा हर्फ आएगा? जीम। जीम के अंदर हम कितने नुक्ते लगाएंगे? एक नुक्ता। जीम के बाद हर्फ चे। चे के अंदर हम कितने नुक्ते लगाएंगे? तीन नुक्ते। चे के बाद लिखेंगे हम हर्फ हे। हे के अंदर कोई नुक्ता नहीं आएगा। हे के बाद लिखेंगे हम हर्फ खे। हर्फ खे के ऊपर एक नुक्ता आएगा। खे के बाद कौन सा हर्फ लिखेंगे? दाल। दाल के ऊपर कोई नुक्ता नहीं आएगा। दाल के बाद लिखेंगे हर्फ डाल। डाल के ऊपर हम क्या बनाएंगे? तोएं। डाल के बाद कौन सा हर्फ लिखेंगे? ज़ाल। ज़ाल के ऊपर एक नुक्ता आएगा। ज़ाल के बाद हम लिखेंगे हर्फ रे। रे के ऊपर कोई नुक्ता नहीं आएगा। रे के बाद लिखेंगे हर्फ ड़े। ड़े के ऊपर हम बनाएंगे तोएं। ड़े के बाद लिखेंगे ज़े। ज़े के ऊपर एक नुक्ता आएगा। ज़े के बाद हम लिखेंगे ये। ये के ऊपर तीन नुक्ते आएंगे। सब बच्चों ने अलिफ ता ये अच्छे तरीके से लिखनी है और रीडिंग बच्चे आप ज़रूर किया करें बुक में से। सब बच्चों ने रीडिंग अलिफ ता ये बुक में से लाजमी करनी है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।